काफ़ी सारे पेशेंट हमारे पास में आते हैं, पूछते हैं कि क्या depression का इलाज जो है क्या वो जीवन भर करना पड़ेगा, कितनी दिन गोली खाना। तो आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ depression के गोलियों का सेवन इलाज कितने दिन करना चाहिए। कि हमारे चैनल में आपका फिर से एक बार स्वागत है। मैं डॉक्टर दीपक Kelkar, मनोविकार, सेक्स रोग, सम्मोहन तथा व्यसन मुक्ति तज्ञ हूँ। महाराष्ट्र में अकोला में प्रैक्टिस करता हूँ। आपको पता है कि depression पाँच से लेके पंद्रह प्रतिशत लोगों को depression at any given time है। मतलब एक समय पे कहीं भी पॉपुलेशन के पाँच से पंद्रह प्रतिशत लोगों को depression है। और अभी जो आंकड़े आ रहे हैं, स्टैटिस्टिक्स आ रहा है, उसमें से तो ऐसा बताया गया है कि कम से कम पच्चीस प्रतिशत लोगों को depression हो सकता है कोई भी एक समय पे पॉपुलेशन में। depression काफ़ी वजह से आते रहता है। ज़िंदगी में कोई टेंशन है, फाइनेंशियल लॉस है, कोई आप्त स्वकीय जो है उनकी डेथ हो गई, मृत्यु हो गई, उसकी वजह से हो सकता है, या फिर बिना वजह का अंदरूनी कुछ प्रॉब्लम है तो depression हो सकता है, मतलब केमिकल इम्बैलेंस की वजह से। depression में हम जो इलाज करते हैं, स्पेशली मैं आज जो बताने वाला हूँ दवाइयों के बारे में बता रहा हूँ, मेडिसिन के बारे में बताने वाला हूँ। तो हम मेडिसिन चालू करते हैं, उसमें एस एस आर आई जो ग्रुप है वो मेडिसिन है, selective serotonin reuptake inhibitor S S R I बोलते हैं। फिर एस एन आर आई बोलते हैं, सेरोटोनिन नॉरएपिनेफ्रिन रीअपटेक इनहिबिटर, या फिर ट्राइसाइक्लिक्स है, या फिर माओ इनहिबिटर्स है। जैसे अलग अलग दवाइयाँ जो है वो दवाइयाँ हम पेशेंट को देते हैं। और दवाई का डोज पूरा देने के बाद में चार से छः हफ्ते में, मतलब एक्चुअली कम से कम तीन हफ्ते में तो उसका फ़ायदा दिखाई देता है, और चार से छः हफ्ते में पेशेंट को पचास से अस्सी प्रतिशत आराम पड़ता है। जैसे ही वो आराम पड़ता है, मगर बीमारी चालू है कंटिन्यूस, मगर आराम दिखाई देता है, जैसे भूख अच्छी लगना या नींद अच्छी आना या उदासीनता कम होना। फिर उस समय होता क्या है कि लोग दवाई बंद कर डालते हैं। मतलब समझो अभी यहाँ पे यहाँ पे है नॉर्मल फेज, तो वो ऐसा नीचे गया है, अभी depression हो गया, अब वहाँ दवाई चालू कर दिया, दवाई चालू करने के बाद में फिर से वो उसका मूड अप आना चालू हो जाता है, थोड़ा अच्छा हो गया तो लोग अभी यहाँ दवाई बंद कर डालते हैं। जैसे ही दवा बंद करते हैं, नॉर्मल तो हुआ ही नहीं है, वो फिर से नीचे जाएगा, और नीचे जाने के बाद में फिर वैसे के वैसे बोले देखो फिर से depression आ गया, दोबारा हो गया। एक्चुअली दोबारा हुआ ही नहीं, वो पहले वाले ही है। तो फिर यहाँ दवाई चालू रखे, मतलब अपने आप ने खुद ने दवाई नहीं बंद रखे, तो कम से कम छः या आठ हफ्ते में पेशेंट को अच्छा सा आराम हो जाता है और वो नॉर्मल मूड उसका आ सकता है। छः महीने में तो कम्प्लीटली नॉर्मल, मतलब छः से नौ महीने तक तो वो कम्प्लीटली नॉर्मल हो जाएगा।
पहले जैसा था वैसा। अब सवाल आता है कि अभी क्या दवाई अभी चालू रखना कि नहीं रखना। तो यूजुअली psychiatrist के पास में आप जाते हो और psychiatrist आपको दवाई प्रिस्क्राइब करता है तो नौ महीने से लेके सवा साल तक, मतलब ये पीरियड में कोई भी बीच में डॉक्टर आपको बोल सकते हैं कि दवाई चालू रखो तब तक। अप्रॉक्सीमेटली मैं बोलता हूँ कि भाई एक साल तक दवाई चालू रखो, एक साल के बाद में फिर धीरे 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 दवाई बंद कर डालो और फिर एक आध दो महीने में दवाई बंद करके आपका जीवन नॉर्मल हो जाएगा। यदि सेकंड अटैक उसको आता है, मतलब अच्छा होने के बाद में फिर से कभी कुछ हो गया, साल दो साल तीन साल के बाद में फिर depression, तो भी लोग पूछते हैं ऐसा कैसा हो गया, फिर से depression कैसा आ गया, फिर आते हैं डिस्टर्ब हो जाते हैं कि फिर से कैसा depression आ गया। मैं बोलता हूँ कि हार्ट अटैक फिर से नहीं आ सकता। डायबिटीज़ मलाइटस जो है, मतलब डायबिटीज़ कंट्रोल में आ गया और कंट्रोल में आ गया, शुगर नॉर्मल हो गई, फिर से वो अपने जा सकती। क्या मलेरिया फिर से नहीं हो सकता? क्या सरदर्द फिर से नहीं हो सकता? ब्लड प्रेशर की दवाई कितने दिन खाना पड़ेगी, शुगर की दवाई कितने दिन खानी पड़ेगी? मतलब ऐसी काफ़ी सारी बीमारियां हैं कि जिनकी दवाई भी बहुत खानी पड़ती है या डबल डबल अटैक भी आते रहते हैं। तो एक दूसरा अटैक आ गया तो एवरेज में ढाई से तीन साल तक पेशेंट ने दवाई खाना चाहिए एंटी डिप्रेसेंट्स। अच्छा, फिर से अच्छा हो जाएगा वो, छः नौ महीने साल भर अच्छा हो गया, अच्छा हो गया तो दवाई बंद कर सकते हैं। मगर उसको यदि तीसरा अटैक आ गया depression का, वो कभी भी आ सकता है और नहीं भी आ सकता है, ऐसा नहीं कि आना ही चाहिए सेकंड या थर्ड एपिसोड, तो फिर एंटी डिप्रेसेंट जो है वो ज़िंदगी भर उसको खाने पड़ेंगे, छुटकारा नहीं है। और ऐसे कुछ एंटी डिप्रेसेंट्स जो है कि जिनका साइड इफेक्ट बहुत कम है, ऐसे यदि आप एंटी डिप्रेसेंट खाते हो या पेशेंट को प्रिस्क्राइब मतलब करने के बाद में वो लेता है, तो फिर वो ज़िंदगी भर भी उसने खाया तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इस तरह का पेशेंट का दवाई का इलाज है। और उसके साथ साथ पेशेंट को सपोर्ट करना, सपोर्टिव psychotherapy है, है ना। फिर रैशनल इमोटिव psychotherapy हम देते हैं उसको, फिर उसको लाइक साइको सोशल सपोर्ट देते रहते हैं, ऐसा अलग अलग बाद में वही है। और सेल्फ hypnosis भी हम करते रहते हैं, उसको hypnotherapy देते हैं, तो वो भी सपोर्टिव सब इलाज है। और ये इलाज करते हैं तो वो अपनी खुद की अच्छी ज़िंदगी पेशेंट जी सकता है। तो यहाँ तो इतना ही है कि पेशेंट का इलाज पूरा होना ज़रूरी है, पूरे डोज में इलाज होना ज़रूरी है। इतना ही है कि यदि depression के पेशेंट को suicide के विचार बार बार आते हैं या suicide का उसने अटेम्प्ट किया हुआ है और ऐसा लगता है डॉक्टर को और रिलेटिव्स को भी कि नहीं suicide कभी भी कर लेगा ये, बहुत बार बार मतलब उसके तरफ भाग रहा है, तो electro convulsive therapy E C T देना बहुत ही ज़रूरी है, वो इंडिकेशन है उसका, क्योंकि दवाई का असर आने को तीन हफ्ते से चार हफ्ते लगते हैं, तब तक हम इंतज़ार नहीं कर सकते क्योंकि उसमें कुछ भी कम ज़्यादा पेशेंट को हो सकता है। तो ऐसा आप यदि दवाई करते हैं तो पेशेंट depression का पूरा अच्छा हो सकता है। और उसने कुछ बाकी भी देखना ज़रूरी है कि भाई ज़्यादा stress नहीं आने देना, है ना, बहुत ज़्यादा काम का लोड लेना, मन के खिलाफ कुछ काम करना, या फिर कोई stress आते हैं तो उस समय अपने आप को बैलेंस रखना। तो उसके लिए आप कंसल्टेंट की हेल्प लेते हैं, काउंसलर की हेल्प लेते हैं, psychiatrist की हेल्प लेते हैं, तो दोबारा अटैक आने की संभावना बहुत कम हो जाती है। आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर उसको सब्सक्राइब करो और बेल का जो चिन्ह आता है उसके ऊपर आप हिट करो, क्लिक करो, ताकि आपको मेरे वीडियो सबसे पहली बार आएंगे, उसका इंटीमेशन आपको सबसे पहले बार आएगा। आपको अच्छा लगा तो ज़रूर उसको लाइक करो। काफ़ी सारे लोगों को depression है, मैंने बताया, आपके व्हाट्सएप के ग्रुप के ऊपर, फेसबुक के ग्रुप के ऊपर ज़रूर शेयर करो। अभी तक इतना ही है। हमारा जो मिशन है वो है सबके लिए मानसिक स्वास्थ्य और व्यसन मुक्त भारत, उसके लिए आपका भी हाथ लग जाएगा। Thank you very much.